नमस्कार पशुपालक साथियों, आज एक और छोटा सा वीडियो लेके आ रहे हैं राज डेयरी फार्म से। पूछना चाहेंगे प्रमोद भाई से कुछ नए सवाल और जो है बहुत सारी बातें जो आप भाई नया पशुधन लेना चाहते हैं, नया डेयरी फार्म करना चाहते हैं, उनके लिए फायदे का सौदा होगा। प्रमोद भाई नमस्कार।
नमस्ते सुरेंद्र भाई।
राज डेयरी फार्म गांव मिंगनी खेड़ा जिला हिसार, पूरा आज एक किस्म से बड़ा नाम है भाई साहब राज डेयरी फार्म का।
जी जी,
तो ये मैं पूछना चाहूंगा आपसे कि इतना ज्यादा पशुधन, मेरे ख्याल से महीने में सौ तो कम से कम होंगी वैसे, इतना ज्यादा पशुधन बिकने का अपना क्या कारण है?
आराम से। हाँ सुरेंद्र भाई, नंबर एक बात तो अपना जो काम है ना सच्चाई का है।
हाँ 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 हाँ
लोग जैसे बोलते हैं ये 20 लीटर देगी, ये 22 लीटर देगी, जो भैंस देंगे ना बिल्कुल गारंटी के साथ देंगे।
हाँ हाँ ठीक है।
हाँ, 12-13 लीटर की हमारी घर तक की गारंटी रहती है।
हम्म।
और जैसे 10 भैंस देंगे ना उसमें कम से कम 5 भैंस निकलेगी 15 लीटर की।
ठीक है।
हमारे मुंह से कभी भी हम 20 और 22 लीटर दूध नहीं बोलते, सच्चाई का काम करते हैं बिल्कुल।
ठीक है। ठीक है।
और जो दूध बताएंगे ना उससे 2 लीटर ज्यादा ही मिलेगा अगले के घर पे,
ठीक है। ठीक है, कम नहीं रहेगा।
कम नहीं रहेगा बिल्कुल भी। और महाराष्ट्र में ऐसी कोई भी जगह नहीं है, महाराष्ट्र, आंध्रा, कर्नाटक, वैसे महाराष्ट्र का तो मैं खासकर बोल रहा हूँ, ऐसा एक गांव भी नहीं मिलेगा जहाँ पे अपना पशु नहीं गया हो।
ठीक है। हाँ हाँ ठीक। हाँ
कहीं गाय गई है तो कहीं भैंस गई है।
ठीक है।
और कहीं का भी आदमी कहीं से भी नंबर ले लो और नंबर ले दे देंगे अगले का, तसल्ली करके।
ठीक है। ठीक है।
और हर जो ग्राहक आता है ना हमारे पास, पहले तसल्ली करता है उसके बाद आता है।
हम्म। अच्छा।
भगवान की दया से पिछले 3-4 साल से आप देख भी रहे हो, ऐसा एक दिन नहीं है कि राज डेयरी फार्म पे कोई ना कोई बाहर का आदमी ना रहता हो।
हम्म। हम्म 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 हम्म।
हमारी 24 घंटे खरीद रहती है।
तो जो आपके महाराष्ट्र के ग्राहक हैं वो एक दूसरे से संपर्क करके कंफर्मेशन कर लेते हैं, तसल्ली कर लेते हैं, फिर आते हैं, ये भी कहें?
संपर्क की बात तो ये है सुरेंद्र भाई, हम खुद करवाते हैं संपर्क, बाद में हमारे पास आओ, पहले हमारी तसल्ली करो।
अच्छा। ठीक है।
हाँ, कम से कम 2-3 जगह हम भेजते हैं पहले उनको, वहां जाके हमारी भैंस देखो, हमारे से मत पूछो, पहले उन भैंसों का रिजल्ट देखो उधर जाके।
ठीक है। ठीक है।
हाँ, उसके बाद हमारे पास आना।
तो गारंटी 20 किलो की 22 किलो की आप लेते हैं?
कभी नहीं दिया हमने।
अच्छा।
हाँ, 25 साल हो गया, 20-22 किलो हमारी भैंस दूध देती भी है उधर जाके, लेकिन हमारे मुंह से कभी नहीं बोला हमने।
ठीक है। ठीक है।
हाँ, झूठ का और फंसाने का काम अपना बिल्कुल भी नहीं है।
ठीक है।
हाँ सुरेंद्र भाई देखो, आप भी इतने साल हो गए वीडियो भी बनाते हो, भैंस भी लेके आते हो, 10 भैंस पे 20 लीटर की गारंटी देंगे, 200 लीटर दूध हो गया।
हाँ हाँ। हाँ।
मेरे हिसाब से कोई ग्राहक नहीं जन्म, जन्म लिया होगा कि 200 लीटर दूध उधर जाके नपवाया है।
हाँ हाँ।
हाँ, हम गारंटी लेते हैं 125 से 30 लीटर की।
अगर तीन तीन लाख रुपए की एक भैंस पकड़े तो भी मुश्किल हो जाएगा उधर जाके दूध निकालना।
भाई साहब तीन तीन लाख रुपए की लेने वाला कौन है?
हाँ
शौकीन एक आधा ग्राहक लेके जाएगा, वो इधर 20-22 लीटर जरूर नाप के लेके जाएगा, लेकिन घर पे जाके वही बोलेगा भैया 17 दिया, 16 दिया, दूध इतना ही देना है रूटीन में।
हाँ हाँ। हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। बाकी कोई अच्छा अगर बेचने वाला है और दो ढाई तीन लाख रुपए में सौदा करता है तो हो सकता है 200 किलो के नजदीक लग जाए, लेकिन यहाँ तो क्या पता वो वैसे 200 पार भी कर जाएंगी। लेकिन गाड़ी ट्रैवल करके हफ्ते के बाद पशुधन उतरेगा, कोई बीमार भी होएगी, कोई गड़बड़ भी होएगी तो मुश्किल हो जाएगा। एक भैंस भी अगर डाउन मार गई तो पूरा आ, जो है पूरी गाड़ी का कैलकुलेशन खराब हो जाता है।
वो तो वो तो होता ही है सुरेंद्र भाई, बिल्कुल खराब हो जाएगा यार। एक भैंस भी अगर 20 लीटर दूध घटता है, एक भैंस में भी बहुत फर्क पड़ गया ना।
हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
हाँ और दूसरी बात रही, अपना 20-25 लाख का लोड का रेट नहीं है, अपना है 11, 12, 13 लाख की गाड़ी तैयार करते हैं, उस हिसाब का रेट है, उस हिसाब में 125-30 लीटर की गारंटी देते हैं जी।
हाँ हाँ हाँ। ठीक है ठीक है ठीक है। ठीक है तो आप कभी उधर महाराष्ट्र में जाके या ग्राहकों के पास जाके देखते भी हैं अपनी भैंसें कैसी चल रही हैं? उधर भी जाते हैं महाराष्ट्र या नहीं जाते इधर ही?
बहुत बहुत बार जाते हैं भाई।
अच्छा बहुत बार जाते हैं।
हाँ हाँ जैसे छः महीने में, आठ महीने में, एक महीना के लिए, दस दिन के लिए, पंद्रह दिन के लिए।
ठीक है। अच्छा।
हाँ अपने जो अपने से भैंस लेके जाता है ना, चाहे एक भैंस ली हो चाहे पचास भैंस ली हो, सबसे जरूर मिल के आते हैं
ठीक है। ठीक है तो अभी ये बताइए कोई भाई अगर पहली बार ये वीडियो देखे, आप कैसा पशुधन देंगे, कौन सी ब्रीड देंगे, कितने रुपए की देंगे, गाय भी भैंस भी टोटल बता दीजिए।
जी। गायें हमारे पास चालीस हजार से लेके और अस्सी नब्बे हजार तक की हैं, जिसमें साहिवाल है, haryana नस्ल की गायें है, लोग थार पारकर बोलते हैं जिसको, हम haryana नस्ल की बोल के देते हैं, थार पारकर अपने पास नहीं है इधर।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म
और एच एफ है, एच एफ क्रॉस है, जर्सी क्रॉस है, ये गायें देंगे चालीस हजार से लेके अस्सी नब्बे हजार रुपए तक, जिनका दूध रहेगा बारह लीटर से लेके और पच्चीस लीटर तक जी।
हम्म हम्म। ठीक है। ठीक है। और भैंस?
भैंस जैसे गोल्ड सिंह की देंगे, सेकंड और थर्ड लैक्टेशन की।
हम्म।
फर्स्ट बार की हम कम खरीदते हैं, ग्राहक की चॉइस के अनुसार खरीदते हैं फर्स्ट बार की।
हम्म। हम्म हम्म।
जो बोलेगा कि हमें दस बारह लीटर दूध चाहिए, लेकिन चाहिए फर्स्ट बार की।
हाँ हाँ। ठीक है।
हाँ पूरे साल के रेट हैं अस्सी हजार से लेके और डेढ़ लाख तक, जिसमें हाई रेट भी आ गए और लो भी आ गए जी।
ठीक है। ठीक है। इस सीजन में भी अस्सी हजार में मिल जाएगी कोई?
नहीं, इस सीजन में अस्सी हजार, इस सीजन में मिलेगी एक लाख से लेके एक लाख चालीस हजार रुपए तक भैंस।
ठीक है। अभी फिलहाल सर्दियों में ये रेट रहेगा, बाकी अस्सी और डेढ़ के बीच की बात करें तो वो बारिश के टाइम शुरू हो जाएगा ये रेट।
नवंबर से लेके और अप्रैल तक के रेट हैं ये, जैसे एक लाख से लेके और एक लाख चालीस हजार रुपए।
ठीक है। हाँ, सीजन कम होता है डिलीवरी का।
हाँ अप्रैल के बाद में धीरे धीरे रेट कम हो जाएंगे, उस टाइम पे अस्सी, पचासी, नब्बे, पचानवे, एक लाख की भैंस मिल जाती है जी।
ठीक है। ठीक है, ठीक है। चलो बहुत बहुत धन्यवाद भाई। तो ये देखिए जी, छोटा सा वीडियो राज डेयरी फार्म से लेके आए, क्या कारण है जो इतना संख्या में पशुधन बेच रहे हैं। आप भी इनसे जुड़ना चाहते हैं संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार।